इस्तानी जांगिड ब्रामन भवन में कासी से आए हुए महेंत अनुबवदास के अद्धिक्षता में चल रहे साप्ताइक सत्संग के दिव्य आयुजन के आठ दिन जोदपूर महामंदिर से पदारे महेंत लक्षमनदास महाराज का स्वागत हर सुल्लास के साथ किया गया इस मौसव में ब्यावर से आये महेंत स्री लालदास महाराज संथ क्रपाराम जी महाराज का भी स्वागत किया गया संगत में मुख्यातिती महिंत स्री अनबवधाजी महराज ने नाम महात्म की विसेष्था बताते वे काहा कि राम नाम को प्रेम पृति से जब कोई रटन करता है तो परमख्ष को क्यों नहीं पाएगा जब पापी से महापापी जीव भी भाव या कुभाव से नाम लिया तो उसकी भी अदोगती टल गई सतत सुमिरन लिवबंद भजन से ही परमोक्ष होगा परंतु अंत समय में जिसके मुँ से राम नाम निकल गया उसका भी कल्यान हो गया अजामिल गणी का जैसे लोग भी तर गए सत संगत का महातम बताते हुए महिन स्री लक्षमन दाजजी महाराज ने कहा कि बिना संगत के जीव भगती में नहीं लग सकता कल्यान नहीं हो सकता मेहन स्री राम लाल दाजजी महाराज वै संत स्री करपा राम जी महाराज ने भी वानी के हरी जसों को सुनकर भक्तों को श्रद्दा और भक्ती से भाव विवहोर कर दिया इस मोके पर अर्जुन राम जांगड, राम करंडरा, राम देव सोनी, महेश पूरी, उनसा पूरी, कन्यालाल बागडी, पावन कुमार जांगड, सीता राम जांगड, असोक सोनी, विमल मोदी, कमल अगरवार, राम निवास गो स्वामी, स्रमन सर्मा, रामी बाई, उमा अग वी सहीत समस्त भक्त गर्ण मुझूद थे को राम पे कहार नहीं पिया अजाती में सांख वेशुले जाच्या अजामे में सांख वेशुले जाच्या करते नहीं सांख वेशुले जाच्या करते नहीं सांख वेशुले जाच्या